किसान भाइयों, आप सभी का स्वागत है। आज हम कोसा तेरह दो सौ पैंतीस और सी ओ एल के चौदह दो सौ एक जो गन्ने की शीघ्र नई किस्में हैं, इनका कंपैरिजन करेंगे। फील्ड लेवल पर आपको हम इसके जो फोटोग्राफ हैं और वीडियो दिखाएँगे, जिससे आप भी अपना ऑब्जर्वेशन ले पाएँगे कि ये वैरायटियाँ आपस में एक दूसरे से कैसे भिन्न हैं और क्या इनमें समानता है और किसानों के लिए कितनी फ़ायदेमंद हो सकती हैं। पहली वैरायटी हम ले रहे हैं कोसा तेरह दो सौ पैंतीस और इसके बाद सी ओ एल के चौदह दो सौ एक। कोसा तेरह दो सौ पैंतीस को अगर हम देखें नीचे से लेकर के और ऊपर तक, तो यहाँ पर आप देख पाएंगे कि काफ़ी अच्छी टिलरिंग है, यानी ब्यात बहुत अच्छी है और ब्यात जो इसकी हुई है वो एक साथ लगभग हुई है। लेकिन ये वैरायटी काफ़ी टिलरिंग के बाद कंपैक्ट होकर ऊपर की तरफ चलती है, यानी बढ़ती है, जिसके कारण कुछ जो टिलर्स हैं वो पतले लगते हैं और लीफ जो इसकी पत्तियां हैं उनकी संख्या काफ़ी ज़्यादा है। लीफ में जो क्लोरोफिल कंटेंट है वह भी देखने में ऐसा लगता है काफ़ी अच्छा है, जिसके कारण ये वैरायटी फोटोसिंथेसिस अच्छी तरीके से कर सकती है। ड्रूपिंग लीफ हैं और कुछ पत्तियां पतली दिखाई पड़ती हैं। अगर हम कंपेयर करें इसी वैरायटी को अन्य वैरायटी जैसे 238 से और 118 से। हाँ, नीचे आप टिलर यहाँ पर देख सकते हैं कि जो टिलरिंग हुई है एक क्लम्प में छः टिलर से लेकर के बारह टिलर तक हमने देखे। कई ऐसे क्लम्प भी थे जहाँ पे सत्रह अठारह टिलर भी हैं। हाँ, ऐसा लगता है कुछ टिलर थोड़े से कमज़ोर हैं, यूनिफॉर्मिटी कम लगती है, लेकिन हमें ऐसा लगता है कि जुलाई आते आते तक हम अगर इस प्लाट को आपको दोबारा दिखाएंगे तो ये टिलर काफ़ी ग्रोथ करके और बराबर हो चुके होंगे। जो मेरा अनुभव है कि एक प्लाट में अगर थोड़ा बहुत अंतर रहता है तो मानसून की सीजन में जब ग्राउंड ग्रोथ स्टेज आती है, अगर नंबर ऑफ टिलर्स पहले से हैं तो वो बराबर हो जाते हैं। इस वैरायटी में चूँकि टिलर्स काफ़ी कंपैक्ट हैं, ऐसा लगता है पहले इस वैरायटी को बांध दिया है, जैसे एक इसका जेनेटिक करेक्टर है इस तरीके का कि देख करके ही आप पहचान सकते हैं कि ये वैरायटी सी ओ एस तेरह दो सौ पैंतीस है। इस वैरायटी की जो इंटरनोड की लंबाई है नीचे से लेकर ऊपर तक एक जैसी है। रेड राट के प्रति ये वैरायटी मीडियम रेजिस्टेंस है इसके अंदर। और चूँकि लीफ को अगर हम देखें काफ़ी सॉफ्ट लीफ इसकी लगती हैं और थोड़ा सा हम ये कहें कि ये वैरायटी ससेप्टेबल हो सकती है कुछ डिजीज पेस्ट के लिए, अगर हम इसका कंपैरिजन चौदह दो से एक से करते हैं। किसान में इस वैरायटी की ग्रोथ अच्छी है, यानी लंबाई अच्छी है। और अगर हम बात करें कि इस वैरायटी की पेड़ी की, जो हमने देखी है, पेड़ी का गन्ना भी इस वैरायटी का अच्छा है, यानी एक अच्छी वैरायटी हो सकती है किसान भाइयों के लिए। हमने इसको दोबारा यहाँ पर आपको दिखाया है वीडियो, आप देख सकते हैं नीचे बिल्कुल एक समान जो टिलर्स हैं वो आपको दिखाई पड़ते हैं।
अब ये वैरायटी जो हम दिखा रहे हैं सी ओ एल के चौदह दो सौ एक है। अगर हम लीफ का कंपैरिजन करें तो काफ़ी सीधी इसकी पत्तियाँ दिखाई पड़ती हैं और साथ ही में ऊपर की तरफ हैं, ड्रूपिंग लीफ नहीं है। ये ऐसे लगती है जैसे सी ओ जे पचासी का अगर ये स्टेज हो या चौरासी छत्तीस का हो तो इस तरीके से पत्तियाँ लगती हैं। ये वैरायटी हार्ड वैरायटी है। अगर इसको हम लो लाइंग एरियाज़ में यानी जहाँ पर फ्लड है या पानी भरता है ऐसे क्षेत्रों में इस वैरायटी को लगा सकते हैं। क्योंकि इस में अगर टिलरिंग की बात करें काफ़ी अच्छी टिलरिंग है। उसका एक कारण ये भी है कि इसके जो नीचे की पोर्स हैं उनकी लंबाई थोड़ी सी कम है और नीचे का गन्ना मोटा भी ज़्यादा है, जिसके कारण इस वैरायटी के गिरने की संभावना कम है और जो डिजीज एंड पेस्ट का इंसिडेंस है वह काफ़ी कम है इस वैरायटी में। साथ ही में रेड रॉट लगने की संभावना इस वैरायटी में कम है, क्योंकि रेड रॉट का जो सेकेंडरी इन्फेक्शन होता है, प्राइमरी इन्फेक्शन होता है लीफ के सहारे, वह इस वैरायटी में होने की कम संभावना, चूँकि पतली लीफ है और सीधी लीफ है जो सॉफ्ट भी नहीं है, थोड़ी हार्ड है, जिसके कारण इस वैरायटी में चाहे टॉप बोरर हो, चाहे अर्ली शूट बोरर हो, चाहे रेड डॉट हो, विल्ट हो, वो सारी तरीके की बीमारियां और जो पेस्ट का अटैक है वो काफ़ी कम है। ये फिर हमने यहाँ पर तेरह दो सौ पैंतीस हमारे किसान मनोज सिंह जी हैं, इनका प्लाट है, या भी आप देख सकते हैं इसको पौधे के माध्यम से लगाया गया था। हाँ, ये दोनों वैरायटी डिफरेंट इन्वायरमेंट के लिए बेहतर काम कर सकती हैं हमारे किसान भाइयों के लिए। ऐसे समय में जब सी वो जीरो दो सौ अड़तीस जो वंडरफुल वैरायटी है किसानों के लिए, पूरी शुगर इंडस्ट्री के लिए, उसके रिप्लेसमेंट के लिए ये दोनों वैरायटी एक ऑप्शन के रूप में हमारे पास हो सकती हैं। इस वैरायटी में जो हमारी तेरह दो सौ पैंतीस में ग्रोथ अच्छी है और जो चौदह दो सौ एक है वह water stress of water affected areas में, इवन सैलाइन सॉइल में उसको उगा सकते हैं। जैगरी बनाने के लिए एक अच्छी वैरायटी है। उसमें जो रेशे की मात्रा है वो करीब चौदह से पंद्रह प्रतिशत तक है और जो हमारी तेरह दो सौ पैंतीस है इसमें पोलिन केन भी उस वैरायटी के कंपैरिजन में ज़्यादा है, थोड़ा सा जीरो पॉइंट फाइव परसेंट के आसपास ज़्यादा है। यील्ड जो वैज्ञानिक शोध में ली है दोनों वैरायटी की लगभग एक जैसी है, बहुत ज़्यादा अंतर नहीं है। किसान भाइयों, ये दोनों वैरायटी डिफरेंट कंडीशन के लिए किसानों के लिए अच्छी हो सकती हैं। आप इसको उगाएं और इसका फ़ायदा उठाएं। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।